नमस्कार मित्रों, आप सभी का फिर से एक बार हार्दिक स्वागत है Satya Dharm Gyan YouTube channel पर। दोस्तों, अगर आपके लिए दो लोग मुसीबत बन गए हैं, परेशानी का कारण बन गए हैं, आप दो लोगों को अलग करना चाहते हैं, उनके बीच लड़ाई करवाना चाहते हैं, आपके लिए ऐसा करना जरूरी हो गया है, तो आज हम बहुत ही ताकतवर टोटका आपके लिए लेकर आए हैं, जिसे आपको एक बार जरूर करके देखना चाहिए। यह टोटका, यह उपाय उन दोनों लोगों को हमेशा के लिए एक दूसरे से अलग कर देगा, हमेशा के लिए उनके बीच लड़ाई झगड़ा करवा देगा। उन दोनों के बीच ऐसी नफरत पैदा हो जाएगी कि वह एक दूसरे का शक्ल तक देखना पसंद नहीं करेंगे। दोस्तों, कोई भी ऐसा व्यक्ति जो आपके किसी अपने को आपसे दूर करने की कोशिश कर रहा है, कोई आपके किसी अपने प्रिय को गलत संगत में ले जाने की कोशिश कर रहा है, या कोई दो शत्रु मिलकर के आपका कुछ बुरा चाहते हैं, इस प्रकार के किसी भी दो लोगों को आप बड़ी आसानी के साथ इस शक्तिशाली उपाय से अलग कर सकते हैं। इस उपाय को किसी भी दिन किसी भी समय किया जा सकता है, इसमें किसी भी प्रकार की कोई समस्या नहीं है। दोस्तों, यह उपाय इतना शक्तिशाली उपाय होने वाला है कि इसे करने के 3 से 4 दिनों बाद दोनों के बीच लड़ाई झगड़ा वाद विवाद होना शुरू हो जाएंगे और दोनों एक दूसरे से अलग हो जाएंगे। आपको यह प्रयोग एक लौंग से करना है और किस तरीके से करना है, इस वीडियो में हम आपको स्पष्ट रूप से जानकारी देने वाले हैं, इसीलिए वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिए और ध्यान से सुनते रहिए। मित्रों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए ताकि आपको रोजाना ऐसे ही ज्ञानवर्धक जानकारियां मिलती रहे। और अगर आप हमसे वशीकरण परामर्श लेना चाहते हैं तो वीडियो के अंदर और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारा नंबर मिल जाएगा। आप 200 रुपये की फीस दे करके डायरेक्ट फोन कॉल के थ्रू हमसे वशीकरण परामर्श ले सकते हैं। हम 100% आपकी समस्या का समाधान करने की पूरी कोशिश करेंगे। आइए अब जानते हैं उपाय कैसे करना है। दोस्तों, जब भी इस उपाय को शुरू करें उससे पहले आपको अपने हाथ पैर अच्छे से धो लेनी है। यदि हो सके तो स्नान कर सकते हैं, अगर पहले स्नान किया हुआ है तो भी हाथ पैर अच्छे से अवश्य धो लें और एक स्थान पर बैठ जाएं। जहां पर भी आप बैठेंगे अपनी दिशा आपको दक्षिण या पश्चिम की तरफ रखनी है। इसके बाद आपको 2 लौंग लेनी है, जैसे वीडियो में दिखाई जा रही है। 2 लौंग आपको लेनी है, टूटी हुई नहीं होनी चाहिए, साबुत लौंग आपको लेनी है। साथ में आपको लाल रंग का एक स्केच पेन लेना है, बस लाल रंग का होना चाहिए। और एक कागज का टुकड़ा आपको लेना है, कागज चौकोर होना चाहिए। अब आपको उस कागज पर दोनों ही व्यक्तियों का नाम लिखना है, एक का ऊपर एक का नीचे, बस नाम ही लिखना है। और आपको उनका पहला नाम ही लिखना है, यानी जो पुकारे जाने वाला नाम होता है वह नाम आपको लिखना है, चाहे वह स्त्री हो या पुरुष, किसी का नाम आप कहीं भी लिख सकते हैं। इसके बाद इस कागज को आपको नीचे सामने जमीन पर रख देना है। अब यहाँ पर आप इस बात का ध्यान रखें, जब आप बैठेंगे तो आप आसन पर बैठेंगे या किसी कपड़े पर बैठेंगे, जो कागज होगा सीधा जमीन पर होगा, आपको उसके नीचे कोई भी वस्तु नहीं लगानी है। और इसके ऊपर जैसा वीडियो में दिखाया जा रहा है ऐसे ही आपको लौंग रखनी है। मोटा भाग दोनों तरफ ऊपर रखनी है और पतला भाग नीचे रखनी है। इसके बाद आपको क्या करना है, जो आपका सीधा हाथ है उस हाथ का आपका जो अंगूठा है उसे आपको कागज पर हल्का सा चला देना है और उसके बाद आपको आंखें बंद करनी है। उन दोनों ही लोगों को सोचना है, उनके चेहरे को आपको ध्यान करना है, उनको लड़ता झगड़ता देखना है। इसके बाद आपको एक मंत्र बोलना है, ओम अमुक स अमुक अलगाय फट, ओम अमुक स अमुक अलगाय फट। इस मंत्र का उच्चारण आपको 6 बार करना है और दोनों अमुक के स्थान पर, यानी पहले अमुक के स्थान पर एक व्यक्ति का नाम और दूसरे अमुक के स्थान पर दूसरे व्यक्ति का नाम लेना है। किसी का नाम आप कहीं भी ले सकते हैं, इसमें कोई समस्या वाली बात नहीं है। इतना करने के बाद आपको अपनी आंखें खोलनी है और यह जो कागज है इसी कागज के अंदर दोनों लौंग को रखकर पुड़िया बना लेनी है और उस स्थान से खड़े हो जाना है और घर के बाहर चले जाना है और अपने घर से 11 कदम से अधिक की दूरी पर मिट्टी में जहां दिल करे, जहां कोई आप पर ध्यान ना दे, वहां चुपचाप दबा देना है और बिना पीछे मुड़े वापस चले आना है। इसके बाद घर के अंदर आकर फिर से अपना हाथ पैर अवश्य धो लेना है। दोस्तों, इतना उपाय अगर आपने कर लिया तो केवल 3 घंटे में आपको इसका सकारात्मक रिजल्ट दिखना प्रारंभ हो जाएगा। उन दोनों के बीच इसका प्रभाव शुरू हो जाएगा और दोनों एक दूसरे से लड़ने लगेंगे और हमेशा के लिए अलग हो जाएंगे। बस आपको इसे अपने स्वार्थ के लिए नहीं करना है, अगर आपके लिए जरूरी हो तभी आप इस कार्य को करें, आपको जरूर सफलता मिलेगी। तो मित्रों, आज की वीडियो में बस इतना ही। फिर मिलते हैं किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।